हेलो दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग फिर से हाजिर हैं एक नई प्रैक्टिस सेट के साथ। तो दोस्तों इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके, आप लोग अभी देखिएगा, प्लीज़ लास्ट तक बने रहिएगा। एक एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दस ही क्वेश्चन सिर्फ रहते हैं आपके। ये दस क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और किस तरह से पूछ सकते हैं, कहाँ कहाँ से आपके क्वेश्चन बने हैं, मैंने उस तरह से आपके सामने इस क्वेश्चन को प्रेजेंट किया है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हर स्टूडेंट तक ये नॉलेज पहुंच सके। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे खेजड़ी के वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं। तो दोस्तों आप लोग अपने आंसर करिए यहाँ पे, खेजड़ी के वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं। Option number A Kerala, B Rajasthan, C Meghalaya, D Srinagar. तो दोस्तों आप लोग जल्दी जल्दी अपने आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, खेजड़ी के वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं, क्या केरल में पाए जाते हैं या फिर राजस्थान या मेघालय या फिर श्रीनगर। तो दोस्तों आपका जो आंसर यहाँ पे है वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, यानी खेजड़ी के जो वृक्ष हैं वो राजस्थान में पाए जाते हैं। इस तरह से हमारा आंसर जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं खेजड़ी यह पेड़ रेगिस्तानी इलाके में खूब पाया जाता है, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। इस पेड़ की छाल दवा के काम आती है। दोस्तों इस पेड़ की जो छाल होती है वो दवा के भी काम आती है और इसकी लकड़ी को कीड़ा भी नहीं लगता। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, यहाँ से आपका कई बार पूछा हुआ है। और इस पेड़ की फलियों की सब्जी भी बनाई जाती है। दोस्तों यहाँ पे एक एक लाइन को आप देखिएगा, फसली तो यह रेगिस्तानी इलाके में पाया जाता है, ये राजस्थान में पाया जाता है। दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे इस पेड़ की छाल दवा के काम आती है, पहला पॉइंट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। और इसकी लकड़ी को कीड़ा भी नहीं लगता, इस पेड़ की फलियों की सब्जी भी बनाई जाती है। इसकी पत्तियां वहाँ पर रहने वाले जानवर खाते हैं और इसकी छाया में तुम जैसे बहुत से बच्चे खेलते भी हैं, यानी इस पेड़ की छाया में बच्चे खेलना भी बहुत पसंद करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपके जो डाउट थे वो क्लियर हो गए होंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, आरटीई अधिनियम कब पारित किया गया? ऑप्शन नंबर ए क्या 2000 में, ऑप्शन नंबर बी 2005 में, ऑप्शन नंबर सी 2007 में, ऑप्शन नंबर डी 2009 में। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपना आंसर फटाफट करिए। आरटीई अधिनियम कब पारित किया गया, क्या 2000 में या फिर 2005 में या फिर 2007 में या फिर 2009 में? तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने आंसर करिए। दोस्तों आरटीई अधिनियम जो है वो 2009 में पारित किया गया। इस तरह से हमारा ऑप्शन नंबर जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा, बाकी जो आपके रॉन्ग हो जाएंगे। ठीक है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्या है आरटीई अधिनियम 2009। यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसको, इस पॉइंट को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये क्वेश्चन। यह 6 से 14 साल के सभी बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है। कौन? आरटीई अधिनियम 2009। ये 6 से 14 साल के सभी बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलेंगे। यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे मधुमक्खी पालने का सबसे अच्छा समय कौन सा होता है? ऑप्शन नंबर ए अक्टूबर से दिसंबर, बी अक्टूबर से नवंबर, सी दिसंबर से जनवरी, डी जनवरी से मार्च। तो दोस्तों आप लोग अपने फटाफट आंसर करिए। ऑप्शन नंबर ए हमारा है अक्टूबर से दिसंबर, बी अक्टूबर से नवंबर, सी है दिसंबर से जनवरी, डी है जनवरी से मार्च। तो यहाँ पे आपका कौन सा आंसर करेक्ट है आप लोग यहाँ पे कमेंट करिए। मधुमक्खी पालने का दोस्तों जो सबसे अच्छा समय होता है ना वो अक्टूबर से दिसंबर होता है, इसलिए हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। यहाँ पे देख पा रहे होंगे शहद के लिए फूलों का रस ढूंढती हैं, कौन ढूंढती हैं? नर मधुमक्खी ढूंढती हैं या फिर मादा मधुमक्खी ढूंढती हैं या फिर काम करने वाली मधुमक्खी ढूंढती हैं या फिर इनमें से सभी ढूंढती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपने आंसर करिए। शहद के लिए फूलों का रस कौन ढूंढती हैं, नर या फिर मादा या फिर काम करने वाली या फिर सभी। तो दोस्तों शहद के लिए फूलों का रस जो ढूंढती है ना वो काम करने वाली मधुमक्खियाँ ढूंढती हैं। इस तरह से हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, बाकी जो है ये हमारे रॉन्ग हो जाएंगे। अब हम ncert की लाइन देखेंगे, यहाँ पे क्या दिया हुआ है। दोस्तों आप यहाँ पे इस पॉइंट्स को देख पा रहे होंगे। ट्रेनिंग में मुझे पता चला कि अक्टूबर से दिसंबर तक का समय मधुमक्खी के अंडे देने का होता है। मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय यही होता है। दोस्तों आप यहाँ पे पूरी ncert का पेज देख पा रहे होंगे। अब नेक्स्ट पेज हम देखेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं वे रस से शहद बनाती हैं, छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है और बच्चों को पालना भी। ये ना हो तो छत्ता बने और न ही शहद इकट्ठा हो। शहद के बिना छत्ते की सारी मधुमक्खियां भूखी ही रह जाती हैं। नर छत्ते के लिए कुछ खास काम नहीं करती हैं और जो इसमें मादा मधुमक्खियां होती हैं वो अंडे देती हैं और जो काम करने वाली मधुमक्खियां होती हैं वो शहद के लिए फूलों का रस ढूंढती हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो ये डाउट था वो क्लियर हो चुका है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। कौन सी चींटी बिल का ध्यान रखती है? ऑप्शन नंबर ए रानी चींटियाँ, बी सिपाही चींटियाँ, सी काम करने वाली चींटियाँ, डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे अपने आंसर करिए। कौन सी चींटी बिल का ध्यान रखती है? क्या ऑप्शन नंबर ए या फिर बी या फिर सी या फिर डी? तो दोस्तों सिपाही चींटियाँ जो होती हैं ये बिल का ध्यान देती हैं। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा, बाकी सारे ऑप्शन जो है वो हमारे गलत हो जाएंगे। क्या है? सिपाही चींटी जो है ये हमारा आंसर सही है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। इनमें से कौन समूह में नहीं रहते? ऑप्शन नंबर ए मधुमक्खी, बी दीमक, सी ततैया, डी मकड़ी। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपने आंसर करिए। ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दस क्वेश्चन मैं देती हूँ, दस के दसों क्वेश्चन आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनमें से कौन समूह में नहीं रहते? क्या मधुमक्खी नहीं रहती या फिर दीमक या फिर ततैया या फिर मकड़ी? दोस्तों यहाँ पे जो इनमें से मधुमक्खी समूह में रहती ही है, दीमक भी समूह में रहती है, ततैया भी समूह में रहते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो है ये मकड़ी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे इनमें से कौन समूह में नहीं रहते हैं? तो मकड़ी समूह में नहीं रहते हैं, बाकी ये सभी समूह में रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप एनसीईआरटी की लाइन देख पा रहे होंगे। मधुमक्खियों की तरह चींटियां भी मिलजुल कर रहती हैं। सभी चींटियों का काम बटा होता है। रानी चींटियां अंडे देती हैं, सिपाही चींटी बिल का ध्यान रखती है और काम करने वाली चींटियां भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं। दीमक और ततैये भी इसी तरह समूह में रहते हैं। तो इस तरह से आपके जो डाउट थे वो क्लियर हो गए होंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे होंगे, ढोकला चटनी नींबू वाले चावल कहाँ के लोग खाते हैं? Option number A Gujarat, B Kerala, C Goa, D Rajasthan. यहाँ पे आपका क्या आंसर है, आप लोग यहाँ पे कमेंट करिए। ढोकला चटनी नींबू वाले चावल कहाँ के लोग खाते हैं? तो दोस्तों हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। ढोकला चटनी नींबू वाले चावल जो है ये गुजरात, गांधीधाम गुजरात, अहमदाबाद के लोग खाते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, मलयालम में वलियम्मा किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए माँ की माँ को, माँ की बड़ी बहन को, पिता की बड़ी बहन को या फिर पिता की माँ को। तो दोस्तों आप यहाँ पे अपने आंसर फटाफट करिए। मलयालम में वलियम्मा किसे कहते हैं? तो दोस्तों मलयालम में वलियम्मा जो है वो माँ की बड़ी बहन को बोलते हैं, ठीक है। किसको? माँ की बड़ी बहन को मलयालम में वलियम्मा बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मलयालम में अम्मू माँ किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए माँ की माँ को या फिर माँ की बड़ी बहन को या फिर पिता की बड़ी बहन को या फिर पिता की माँ को। तो यहाँ पे आप लोग अपना आंसर करिए। दोस्तों आप लोग ने अगर ncert book पढ़ी होगी तो आप हर एक क्वेश्चन को कर लेंगे, आपके जो भी कन्फ्यूज़न है यहाँ पे दूर हो जाएंगे। बाकी तो मैंने सारी क्लासेस दी है आप लोग को, मगर यहाँ पे प्रैक्टिस सेट के साथ मैं इसलिए ज्वाइन कर रही हूँ ncert लाइन को, ncert पेज को, ताकि अगर आप भूल रहे हो या आपको कुछ डाउट हो तो वो क्लियर हो जाए। दोस्तों मलयालम में अम्मू माँ को, माँ की माँ को अम्मू माँ बोलते हैं, ठीक है। किसको? माँ की माँ को अम्मू माँ बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। यहाँ पे आप इसका लाइन देख पा रहे होंगे, विभिन्न राज्यों की भाषा, पहनावे, भोजन और भूभागों के बारे में जानकारी इकट्ठी करने में बच्चों की मदद की जा सकती है। मलयालम में वलियम्मा माँ की बड़ी बहन को कहते हैं और अम्मू माँ अपनी माँ की माँ को कहते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी लाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। केरल में उपयोग की जाने वाली फेरी क्या है? ऑप्शन नंबर एक क्या नाव है, बी झूला, सी गाड़ी, डी पुल। तो दोस्तों केरल में उपयोग की जाने वाली फेरी क्या है, आप लोग यहाँ पे अपना आंसर करिए। दोस्तों आपका जो आंसर है यहाँ पे केरल में जो उपयोग की जाने वाली फेरी है दोस्तों ये एक बड़ी नाव है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। इसका आप ncert की लाइन यहाँ पे आप देख सकते हैं।
अभी मैं ये सोच ही रही थी कि पानी के पार कैसे जाएंगे कि तभी एक बड़ी सी नाव किनारे पर रुकी। अम्मा बोली, लो फेरी आ गई। फेरी में से बहुत सारे लोग उतरे। स्कूल के बच्चे, औरतें, आदमी सभी अपना अपना सामान लिए थे। अम्मा ने बताया कि वहाँ पर पानी की दूसरी तरफ जाने के लिए केवल फेरी का ही इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बड़ी सी नाव जिसे क्या बोलते हैं, फेरी बोलते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपका आंसर जो था वो फेरी करेक्ट हो गया। तो दोस्तों ये थे आज के आपके दस क्वेश्चन जो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम लोग ने, नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट करेंगे और उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आप लोग दस मिनट आठ मिनट का वीडियो होता है, आप लोग दस क्वेश्चन देख लेंगे तो आपको दस क्वेश्चन ही नहीं मिलेंगे। दस क्वेश्चन में मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ हर एक लाइन को, तो उसमें आपके कितने क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको खुद पता होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you. खुश रहिए, पढ़ते रहिए।